Hello friends, welcome back to WeDesign. आज की इस वीडियो में हम इस ड्रेस का रेस्ट पार्ट कवर करेंगे। प्रीवियस वीडियो में हमने इसकी कटिंग करी थी और अपर पार्ट के साथ बॉटम पार्ट अटैच किया था। तो आज की इस वीडियो में हम इसका बाकी पार्ट कंप्लीट करेंगे। हम इसमें आज इसकी नेक तैयार करेंगे और साथ ही साथ इसमें इसके बटन अटैच करेंगे और डोरी भी बनाएंगे। तो चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं इसकी स्टिचिंग। सबसे पहले हम इसका बटन वाले स्ट्रैप्स बनाएंगे। स्ट्रैप बनाने के लिए सबसे पहले आप यहाँ पे सेंटर में थोड़ा कट को और लंबा कर लीजिए, जितना भी आपने नीचे तक लेके जाना है। और उसके बाद यहाँ पे हम इसका पेपर पेस्ट के साथ यहाँ पे इसके स्ट्रैप्स बनाएंगे। तो सबसे पहले आप यहाँ पे पेपर पेस्ट ले लीजिए और उसको 1 इंच चौड़ाई में और उसकी लेंथ के हिसाब से उसको काट लीजिए। और इसी तरह आप 2 इंच की एक वाइट स्ट्रैप ले लीजिए और उस पेपर पेस्ट को उसके ऊपर रख के प्रेस के साथ उसको फैब्रिक के साथ पेस्ट कर लीजिए। यहाँ पे जो मैंने वाइट फैब्रिक लिया है वो है 2 इंच चौड़ाई है। और इसी तरह ही एक आप ग्रीन फैब्रिक ले लीजिए, उसको भी आप 2 इंच चौड़ा काट लीजिए और जो पेपर पेस्ट है उसकी विड्थ भी आप 1 इंच रख लीजिए और उसको भी प्रेस के साथ आप अटैच कर लीजिए। तो यहाँ पे हम जो लेफ़्ट साइड पे ग्रीन वाला स्ट्रैप अटैच करेंगे उसके ऊपर हम बटन अटैच करेंगे और राइट साइड पे हम वाइट वाला स्ट्रैप अटैच करेंगे। सबसे पहले हम यहाँ पे ग्रीन वाला स्ट्रैप लेफ़्ट साइड पे अटैच करेंगे कुछ इस तरह से। ग्रीन वाले पार्ट को आप ऊपर रख लेंगे और यहाँ पे आप बिल्कुल एजेस पे सिलाई लगा देंगे। ये सिलाई लगाने के बाद अभी हम इसको अंदर को फोल्ड करेंगे। तो यहाँ पे आप इस तरह फैब्रिक को अंदर को फोल्ड करते हुए इसके बिल्कुल एजेस पे आप सिलाई लगा देंगे। यहाँ पे अंदर जो जॉइंट वाला फैब्रिक है उसको आप अंदर को रखते हुए उसके ऊपर आप सिलाई लगाएंगे। तो ये जो हमने दूसरी सिलाई लगाई है उसके ऊपर ऊपर ही हमने एजेस पे सिलाई लगानी है। इसी तरह ही इसको यहाँ से टर्न करेंगे और आगे फ्रंट पे भी एजेस पे आप एक सिलाई दे देंगे। तो ये हमारी ग्रीन वाली स्ट्रैप जो है वो इसके साथ अटैच हो गई है। तो उसके बाद इसी तरह ही हम राइट साइड पे वाइट वाली स्ट्रैप भी अटैच कर लेंगे। ये स्ट्रैप हमारी ऊपर रहेगी, ग्रीन वाली नीचे आएगी। तो इसी तरह ही आपने ये सिलाई को कंप्लीट करना है। उसके बाद इस फैब्रिक को इस तरह से आप अंदर को फोल्ड करेंगे। ये वाली स्ट्रैप आपने बाहर को नहीं निकालनी, ये पूरी स्ट्रैप आपने अंदर को फोल्ड करनी है। और इस तरह से यहाँ पे बिल्कुल जो हमारी किनारी आ रही है अंदर वाली साइड पे, वहाँ पे आपने सिलाई लगानी है। ये जो सिलाई है ये बिल्कुल स्ट्रेट होनी चाहिए। ये हमारी सिलाई जो है ऊपर रहेगी। ग्रीन वाली स्ट्रैप आप जो बनाई है उसको आपने बाहर को निकाल के लगाना है, वाइट वाली को आपने अंदर को फोल्ड करके लगाना है। ये चीज़ का आपने यहाँ पे ध्यान रखना है। इस तरह यहाँ से नीचे भी आप एक बॉक्स बना के इस सिलाई को आप यहाँ पे बंद कर देंगे और ये हमारी जो है स्ट्रैप्स अटैच हो गई हैं। इसके बाद अभी हम यहाँ पे इसका नेक तैयार करेंगे। नेक तैयार करने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पे शोल्डर की सिलाई लगाएंगे। दोनों तरफ आप शोल्डर की सिलाई लगा लीजिए। तो उसके बाद आप यहाँ पे मेजर कर लीजिए कि आपके पास नेक की लेंथ कितनी है। तो यहाँ पे मेरे पास टोटल मैं फोल्ड करके अगर नेक देख रही हूँ तो टोटल 11 इंच आ रहा है। तो यहाँ पे मैं पेपर पेस्ट पे पहले नेक के लिए कटिंग करूँगी। पेपर पेस्ट को ले लीजिए, उसकी विड्थ जो है वो 4 इंच रख लीजिए। हम यहाँ पे स्ट्रेट नहीं बनाएंगे नेक को, थोड़ा राउंड शेप में बनाएंगे अच्छी लुक के लिए और अच्छी फिनिशिंग के लिए। तो जितना हमारे पास यहाँ पे नेक आया है उतनी यहाँ पे लेंथ ले लीजिए। टोटल 11 इंच मैं यहाँ पे ले रही हूँ और उसको इस तरह से एक राउंड शेप में आप काट लीजिए। तो ये हमारे पास जो है नेक के लिए पेपर पेस्ट पे कटिंग हो गई है। इसके बाद अभी हम इसको फैब्रिक के ऊपर पेस्ट करेंगे। सबसे पहले आप इस तरह से एक वाइट फैब्रिक ले लीजिए जो कि हमारा बाहर की तरफ रहेगा और उसके ऊपर आप प्रेस के साथ इसको पेस्ट कर लीजिए। फिर इस तरह से आप एक ग्रीन फैब्रिक लेंगे और उसको इस तरह से इसके नीचे रखेंगे और नीचे जो राउंड शेप है वहाँ पे हम इसके साथ साथ बिल्कुल एजेस पे सिलाई लगा लेंगे। सिलाई लगाने के बाद ये अंदर वाली साइड पे जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको आप काट देंगे और काटने के बाद आप इसकी एजेस पे भी सिलाई लगा लेंगे। एजेस पे सिलाई लगाने के बाद इसको यहाँ दोनों तरफ से बंद कर लेंगे और फिर इसको सीधा कर लेंगे। सीधा करने के बाद अभी हम इसको हमारी कुर्ती के साथ अटैच करेंगे। कुर्ती के साथ अटैच करने के लिए हम अंदर वाली तरफ से सिलाई लगाना स्टार्ट करेंगे। यहाँ पे आप जो वाइट वाला एरिया है जो हमारा बाहर रहना है उसको हम कुर्ती के साथ अटैच करेंगे। यहाँ पे दोनों जो राइट साइड है वो अंदर रखेंगे, रॉन्ग साइड बाहर रखेंगे। इस तरह से सिलाई लगाएंगे। यहाँ पे एक चीज़ का आपने ध्यान रखना है कि पहले हमने दोनों तरफ से शोल्डर तक की सिलाई तक हमने दोनों तरफ से सिल लेना है। पहले एक साइड से आप सिल लेंगे, शोल्डर तक सिलाई लगाएंगे। फिर दूसरी साइड से एज हम सिल लेंगे, वो भी हम शोल्डर तक सिलाई लगा के छोड़ देंगे। उसके बाद हम इसका बीच वाला जो बैक साइड के साथ अटैच करना है नेक, वो अटैच करेंगे। यहाँ पे अगर आपका फैब्रिक थोड़ा बढ़ रहा है तो उसके यहाँ पे हल्की सी छोटी छोटी प्लेट्स दे के आप फैब्रिक को वहाँ पे इकट्ठा कर सकते हो। तो इस तरह से अगर आपका ये नेक का थोड़ा सा बढ़ रहा है या कम हो रहा है जैसे भी, तो यहाँ पे आप बैक साइड पे एडजस्ट कर सकते हो। तो ये सिलाई लगाने के बाद अभी हम इसके अंदर को ग्रीन वाला फैब्रिक फोल्ड करेंगे और इसके एजेस पे एक और सिलाई लगाएंगे। तो ये ग्रीन वाला फैब्रिक हम अंदर को इस तरह से फोल्ड करेंगे। ये सिलाई हम सेंटर से स्टार्ट करेंगे क्योंकि ये स्मूथली हमारी सिलाई लग जाए इसलिए हम इसको सेंटर से स्टार्ट करेंगे। तो इस तरह से हम इसकी राइट साइड बाहर रखते हुए ऊपर से सिलाई लगाएंगे। तो ये हमारा नेक जो है वो कुर्ती के साथ अटैच हो गया। अभी हम इसके ऊपर एजेस पे भी एक एक और सिलाई लगाएंगे और साथ ही जो आगे जो कॉलर का हमारा फ्रंट है वहाँ पे भी हम सिलाई लगा लेंगे। तो ये देखिए कितना स्मूथली हमारा नेक जो है वो अटैच हो गया और इसकी फिनिशिंग कितनी अच्छी आई है। अगर आप इसी तरह राउंड शेप में ये पेपर पेस्ट को काट के लगाएंगे तो इसकी फिनिशिंग बहुत अच्छी आएगी। तो अभी हम इसको नीचे से भी फोल्ड कर लेंगे। यहाँ पे नीचे एजेस पे हल्का सा एक फोल्ड देते हुए आप यहाँ पे सिलाई लगा लीजिए। तो अभी ये हमारी कुर्ती के साथ इसकी आर्म्स अटैच करेंगे। आर्म्स अटैच करने के लिए सबसे पहले हम आर्म्स को रेडी करेंगे। सबसे पहले हम आर्म्स की आगे वाली फ्रिल तैयार करेंगे। फ्रिल तैयार करने के लिए उसका पहले आगे फ्रंट साइड पे हल्का सा फोल्ड करते हुए आप इसको भी इस तरह से सिलाई लगा लीजिए। तो ये सिलाई लगाने के बाद अभी हम इसको प्लेट्स देंगे और तो अकॉर्डिंग टू जो आपकी आर्म्स की विड्थ है उसी हिसाब से आप इस फ्रिल की विड्थ रखेंगे और बाकी की जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको आप प्लेट्स में कन्वर्ट कर देंगे। तो यहाँ पे हम इस तरह से प्लेट्स डाल देंगे। इसी तरह ही आपने दूसरी आर्म की भी प्लेट्स डालनी है और उसके बाद हम इसको हमारी आर्म के साथ अटैच कर लेंगे। प्लेट्स डालने के बाद अभी हम इसको आर्म्स के साथ अटैच करेंगे। उसके साथ ही हमने एक 2 इंच का चौड़ाई में फैब्रिक और उसकी लेंथ जो है हमारी आर्म्स की विड्थ के हिसाब से रखेंगे और उसको भी उसके ऊपर रख के इस तरह से हम सिलाई लगा लेंगे। तो यहाँ पे टोटल 3 फैब्रिक है, एक प्लेट्स वाला है, एक आर्म्स का है और एक नीचे एक्स्ट्रा फैब्रिक जो हमने अटैच किया है। तो ये हमारा फैब्रिक जो अटैच किया है इसमें हम डोरी डालेंगे, इसलिए हम इसको नीचे से इस तरह से फोल्ड करके एक और सिलाई लगा लेंगे और उसके बाद हम इसको यहाँ से अंदर को फोल्ड करेंगे और बिल्कुल इसके एजेस पे एक सिलाई लगा के हम डोरी के लिए यहाँ पे स्पेस तैयार कर लेंगे। तो ये हमारी जो है आर्म्स की नीचे से डिज़ाइनिंग हो गई है। उसके बाद हम अकॉर्डिंग टू मेजरमेंट इसकी सिलाई कर देंगे। जो भी आपकी मेजरमेंट है उस हिसाब से आप इसको सिल लेंगे। मेजरमेंट के हिसाब से आप आर्म्स को सिलाई करने के बाद इसको आप कुर्ती के साथ अटैच कर देंगे। बहुत ही सिंपल मेथड है, जैसे कि आपने मेरी प्रीवियस वीडियो में देखा है कुर्ती के साथ आर्म्स को कैसे अटैच करते हैं, उसी हिसाब से आपने इसको अटैच करना है। तो ये लीजिए हमारी कुर्ती के साथ आर्म्स अटैच हो गई हैं। इसके बाद अभी हम इसकी डोरी बनाएंगे। डोरी बनाने के लिए आप कोई भी मैचिंग फैब्रिक ले लीजिए, जैसे कि यहाँ पे मैं ग्रीन यूज़ कर रही हूँ तो मैं उस फैब्रिक को क्रॉस कट में काटूंगी। पहले इस तरह से मैं क्रॉस फोल्ड करूँगी। तो यहाँ पे करीब 1.5 या 2 इंच मैं मार्क करूँगी और इस तरह से लंबी लंबी स्ट्रैप्स काट लूँगी। इसी तरह आप जितनी भी रिक्वायरमेंट है स्ट्रैप्स की उतनी स्ट्रैप्स काट लीजिए। और वेस्ट लाइन में स्ट्रैप डालनी है उसको हम थोड़ा लंबा करेंगे और 2 या 3 स्ट्रैप्स आपस में अटैच करते हुए उसको आप लंबा कर लीजिए। और उसके बाद यहाँ पे आपने इस तरह से स्ट्रैप को सिलना है, इसको फोल्ड करना है और उसके ऊपर 0.2 इंच का डिस्टेंस रखते हुए सिलाई लगानी है। ये सिलाई लगाने के बाद हमारे पास जैसे कि ये एक स्ट्रैप तैयार हो गई है। ये एज अ सैम्पल आपको बता रही हूँ, बाकी सारी स्ट्रैप्स आपको इसी तरह ही बनानी है। और यहाँ पे नीडल के साथ एजेस पे 2 स्टिच लगाएंगे और उल्टी नीडल के साथ इसको अंदर डालेंगे और दूसरी तरफ से हम इसको बाहर निकाल लेंगे। बाहर निकालने के बाद हम नीडल वाले धागे को धीरे धीरे खींचेंगे और उसके साथ ही हमारा जो है फैब्रिक भी वो अंदर आ जाएगा, अंदर से इस तरह से बाहर आ जाएगा। तो ये हमारी जो स्ट्रैप है वो सीधी हो जाएगी। अभी हमने इसी तरह ही बाकी स्ट्रैप्स को भी तैयार करना है।
तो ये लीजिए, मैंने सारी स्ट्रैप्स तैयार कर ली हैं। तो अभी यहाँ पे हम ये डोरी डालने के लिए यहाँ पे होल बनाएंगे। होल बनाने के लिए आप स्टिच ओपन करने वाली नीडल ले लीजिए या फिर एक छोटी सीजर लेके इस तरह से आप आर्म्स और वेस्ट में ये छोटे छोटे कट लगा लेंगे। यहाँ पे आपने एक चीज़ का ध्यान रखना है, आपने सिर्फ ऊपर वाले फैब्रिक पे ही कट लगाना है, नीचे वाले फैब्रिक पे कट नहीं लगाना। सिर्फ एक ऊपर वाली जो लेयर है उसी को ही आपने होल करना है। तो इस तरह से आपने ये होल करने के बाद यहाँ पे आप अंदर डोरी डाल देंगे। तो इसी तरह आर्म्स की भी हमने डोरी डालनी है। आर्म्स के लिए आप यहाँ से साइड से हल्का सा स्टिच खोल लेंगे और यहाँ से अंदर से आप डोरी डालना स्टार्ट करेंगे और बिल्कुल वो जो हमारी मेजरमेंट वाली सिलाई है वहाँ तक आप इसको लेके आएंगे। दोनों तरफ आप अलग अलग डोरी डालेंगे और उसके बाद यहाँ पे इसको सिलाई लगा लेंगे और ये डोरी हमारी यहाँ पे इसके साथ अटैच हो जाएगी। और उसके बाद आप इसको अपने हिसाब से टाइट या फिर लूज़ कर सकते हो। तो ये हमारी आर्म्स की डोरी भी लग गई है। इसके बाद हम डोरी के आगे अपने हिसाब से कुछ भी फैब्रिक अटैच कर सकते हैं या फिर यहाँ पे आप लटकन वगैरह कुछ भी लगा सकते हो, कुछ इस तरह से जैसे कि मैंने यहाँ पे अटैच करे हैं। तो ये बहुत ही सिंपल है, आप इसको आराम से अटैच कर सकते हो। तो यहाँ पे हमने जो होल करे हैं इस फैब्रिक को हम सुई और धागे के साथ अंदर को हल्का हल्का फोल्ड कर देंगे। तो यहाँ पे आपने एक चीज़ का ध्यान रखना है, ये जो डोरी है इसको इसके साथ अटैच नहीं करना, इसीलिए इसको थोड़ा सा दूर रखते हुए फिर आपने यहाँ पे स्टिच करना है। यहाँ पे मैंने बटन्स के लिए होल ऑलरेडी तैयार कर लिए हैं। उसके बाद अभी यहाँ पे हम इसके बटन तैयार करेंगे और उसको इसके साथ अटैच करेंगे। ये हमारा लास्ट स्टेप है। बटन अटैच करने के लिए इस तरह से आप एक बटन ले लीजिए और एक फैब्रिक ले लीजिए। बटन की शेप में ही आप उसको राउंड शेप में काट लीजिए। इस तरह से आप उसको फैब्रिक को अंदर को फोल्ड करेंगे और नीडल के साथ बहुत ही अच्छे से इसको पक्का कर लेंगे। यहाँ पे आपने एक चीज़ का ध्यान रखना है कि फैब्रिक बहुत ज़्यादा आपने बटन के नीचे इकट्ठा नहीं करना। स्टिच करने के बाद आप एक्स्ट्रा फैब्रिक को काट देंगे और इस तरह से आप हल्का सा फैब्रिक ही अंदर को फोल्ड करते हुए यहाँ पे अच्छे से सुई और धागे के साथ इस फैब्रिक को रैप कर लेंगे बटन के साथ। और उसके बाद आप यहाँ पे मार्क करेंगे जिस जगह पे भी आपने बटन लगाना है और उसको यहाँ पे इसके साथ अटैच कर देंगे। इसी तरह ही आपने बाकी बटन भी बना के इसके साथ अटैच करने हैं और ये हमारी कुर्ती जो है वो बन के तैयार हो जाएगी।
तो ये लीजिए, हमारी कुर्ती बनके तैयार हो गई है और देखने में बहुत ही ब्यूटीफुल है। ये बिल्कुल ही लेटेस्ट और ट्रेंडी कुर्ती है। आप इसको जीन्स के साथ पहन सकते हो और प्लाजो के साथ भी पहन सकते हो। तो आप प्लीज़ इसको घर पे ज़रूर ट्राई कीजिए। So guys, thanks for watching. आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ प्रेस कीजिए लाइक बटन। अगर आपको कोई कमेंट और सजेशन देना है तो नीचे कमेंट बॉक्स में टाइप कीजिए। ऐसी मेरी और वीडियो देखने के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए मेरा चैनल। मिलेंगे जल्दी एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए देखते रहिए मेरा channel. Bye bye, take care.